दोस्तों, Boardexam से जुड़ी अभी अभी बहुत ही बड़ी खबर निकल कर आ रही है। दोस्तों, अगर आप भी कक्षा दसवीं या बारहवीं के छात्र हैं तो आज की इस वीडियो को पूरा जरूर देखना, क्योंकि इस वीडियो में बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी बताई जाएगी। दोस्तों, तो सबसे पहले दोस्तों आप लोग अपना कीमती समय निकालकर वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हमारी नई और अच्छी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके आपको सबसे पहले। चलिए जान लेते हैं दोस्तों आज की सबसे महत्वपूर्ण और बड़ी खबर, बच्चों का क्या कहना है कि Boardexam होने चाहिए या नहीं होने चाहिए। कुछ बच्चों का कहना है दोस्तों, और वो हर जगह ट्वीट कर रहे हैं कि Boardexam cancel करो, और वहीं ट्विटर पे कुछ बच्चे ट्वीट कर रहे हैं कि don't postpone Boardexam. एक लाख अट्ठासी हजार बच्चों ने अभी तक ट्वीट कर दिया है कि don't postpone Boardexam. और कुछ बच्चे ट्वीट कर रहे हैं दोस्तों, और हमारे वीडियो के नीचे कमेंट भी कर रहे हैं कि सर बिना एग्जाम के बच्चों को पास कर देना चाहिए। दोस्तों, कई राज्यों में बोर्ड की परीक्षाएं स्थगित कर दी गई है। मई के अंत में और जून के शुरुआत में बताया जाएगा कि कब से हो सकते हैं आपके एग्जाम या फिर नहीं होंगे। जो भी बड़ी खबर होगी वो आपको बता दी जाएगी। दोस्तों, Pmmodi जी ने बैठक में कहा था कि परीक्षा टालना नहीं, रद्द करना उचित होगा। और आप बच्चे क्या चाहते हो, परीक्षा होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? आप लोग हमें कमेंट में बताना, क्योंकि आपका कमेंट हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। और जो आपका कमेंट होगा फिर हम उसके हिसाब से ट्विटर पर ट्वीट करेंगे और आपकी बातों को आगे तक पहुंचाएंगे दोस्तों, क्योंकि बच्चों की चिंता ये है कि उनका साल बर्बाद ना हो। और दोस्तों, सरकार की चिंता ये है कि सरकार की फर्स्ट प्रायोरिटी यानी कि पहली प्राथमिकता ये है कि बच्चों की हेल्थ खराब ना हो। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।